daily current news में अभी की खबर है, एक सौ छप्पन एफडीसी दवाओं पर लगा प्रतिबंध। हाल ही में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने एंटीबायोटिक्स, दर्द निवारक और मल्टीविटामिन सहित एक सौ छप्पन फिक्स्ड डोज कॉम्बिनेशन दवाओं पर प्रतिबंध लगा दिया है। यह प्रतिबंध औषधि एवं प्रसाधन सामग्री अधिनियम 1940 की धारा 26 ए के तहत एक राजपत्र अधिसूचना जारी कर लगाया गया है। इस प्रतिबंध के तहत इन दवाओं के निर्माण, बिक्री और वितरण पर प्रतिबंध लगाया गया है। इन दवाओं में चेस्टन कोल्ड और फोरासेट जैसी लोकप्रिय दवाएं शामिल हैं, जिनका उपयोग क्रमशः सर्दी, बुखार और दर्द के लिए किया जाता है। चलिए अब जानते हैं फिक्स्ड डोज कॉम्बिनेशन दवाओं यानी एफडीसी के बारे में। केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण संगठन के अनुसार एफडीसी उन उत्पादों को संदर्भित करता है जिनमें एक या एक से अधिक सक्रिय तत्व होते हैं जो किसी विशेष संकेत के लिए उपयोग किए जाते हैं। यह सक्रिय तत्व टीबी और मधुमेह जैसी बीमारियों में सहायक हो सकते हैं, लेकिन इन दवाओं में ऐसे रासायनिक यौगिक होते हैं जो शरीर पर प्रतिकूल प्रभाव डालते हैं। इन्हें कॉकटेल ड्रग्स भी कहा जाता है। हालांकि कभी-कभी एफडीसी का मतलब यह हो सकता है कि मरीज ऐसी दवा ले लेता है जिसकी उसे आवश्यकता नहीं होती। उदाहरण के लिए चेस्टन कोल्ड में बुखार के लिए पैरासीटामोल, एलर्जी से राहत के लिए सेट्रीजिन, जबकि यह दवा एलर्जी के कारण इन लक्षणों वाले लोगों की मदद करेगी, लेकिन यह वास्तव में जीवाणु संक्रमण के लिए आवश्यक नहीं है। तो चलिए अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। फिक्स्ड डोज कॉम्बिनेशन दवाओं यानी एफडीसी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह उन उत्पादों को संदर्भित करता है जिनमें एक या एक से अधिक सक्रिय तत्व होते हैं जो किसी विशेष संकेत के लिए उपयोग किए जाते हैं। दो, इन्हें कॉकटेल ड्रग्स भी कहा जाता है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अभी के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।